नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर से। राजस्थान में पंचायत चुनाव खत्म होने के बाद जैसे ही उसके नतीजे सामने आए, उसकी स्थिति को देखते हुए कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी का अब बहुत बड़ा फैसला आने वाला है। खबरें सामने आई हैं कि पंचायत चुनाव के नतीजे को देखते हुए सोनिया गांधी अब सचिन पायलट को लेकर बहुत बड़ा दांव खेलने जा रही हैं। दरअसल सोनिया गांधी को इस बात का एहसास हो चुका है कि सचिन पायलट की राजनीतिक शक्ति किस तरह राजस्थान में दिखाई दे रही है, और हो भी क्यों ना। अगर देखा जाए तो सचिन पायलट के जो भी प्रभावी वाले क्षेत्र थे, इलाके थे, वहां पर जिस कदर कांग्रेस की जीत हुई और वहां की जनता ने जिस कदर कांग्रेस का साथ दिया, ये बताता है कि सचिन पायलट की पकड़ किस तरह ना सिर्फ कई जिलों में दिखती नजर आ रही है बल्कि पूरे राजस्थान में भी है। ऐसे में देखा जा रहा है कि सोनिया गांधी अब ये पूरा मन बना रही हैं कि सचिन पायलट की नाराजगी को दूर करते हुए उन्हें आगे बड़ी जिम्मेदारी के लिए आगे भेजा जाए, क्योंकि पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी का जो फैसला होगा वो गहलोत को भी मानना पड़ेगा और पायलट को भी। यही वजह है कि सोनिया गांधी के फैसले से पहले गहलोत जो है वो नाराज दिखते नजर आ रहे हैं, लेकिन सोनिया गांधी को गहलोत की नाराजगी की कोई परवाह नहीं है। सोनिया ये समझती हैं कि गहलोत भले ही नाराज रहें, लेकिन सचिन पायलट युवा नेता हैं और खुद कांग्रेस पार्टी युवा नेताओं को आगे बढ़ाने का काम कर रही है। ऐसे में देखने को ये मिल रहा है कि सोनिया गांधी ये पूरी कोशिश कर रही है कि सचिन पायलट को अब एक और मौका दिया जाए और उन्हें बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जाए। चलिए आपको दिखाते हैं ये खास रिपोर्ट।
पंचायत चुनाव के बाद सचिन पायलट को लेकर जो फैसला आने वाला है वो बताया जा रहा है कि सोनिया गांधी ये पूरा मन बना चुकी हैं कि अब गहलोत से ज़्यादा बड़ी उपाधि सचिन पायलट को दी जाए। दरअसल सचिन पायलट ने कम वक्त के अंदर जिस तरह अपनी राजनीतिक शक्ति को बढ़ाया है और जिस तरह से उन्होंने जनता के दिल में अपनी जगह बनाई है, वो बताता है कि वाकई में सचिन पायलट ने जिस हिसाब से काम किया उसका काफ़ी ज़्यादा असर अब राजस्थान की धरती पर दिखता नजर आ रहा है। यही वजह है कि सचिन पायलट को खुश करने का मन अब सोनिया गांधी भी बना रही है। ऐसे में देखा जा रहा है कि सचिन पायलट को को दो तीन बड़ी जिम्मेदारियां सौंपी जा सकती हैं, यानी कि सचिन पायलट की जो पूरी ताकत है उसको गहलोत के बराबर लाकर खड़ा कर दिया जाएगा। सचिन पायलट को कई बड़े विभाग दिए जा सकते हैं, जिससे ये सामने आ रहा है कि वो ashok gehlot के बराबर आकर खड़े हो जाएंगे। हालांकि अगर देखा जाए तो ashok gehlot सोनिया के फैसले से नाराज़ दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सोनिया गहलोत की परवाह करते बिना सचिन पायलट को आगे बढ़ाने का मौका दे रही हैं।
तो देखा आपने कि किस तरह से स्थिति जो है फिलहाल दिखती नजर आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह के हालात अब बन चुके हैं उससे साफ पता चलता है कि सचिन पायलट अब सोनिया गांधी के एकदम करीबी बन गए हैं। पहले गहलोत सोनिया गांधी के करीबी थे, लेकिन जिस हिसाब से राजस्थान कांग्रेस की राजनीति ने करवट बदली है, जिस तरह राजस्थान कांग्रेस की स्थितियां बदली हैं, उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि अब सोनिया गांधी के करीबी सचिन पायलट देखते नजर आ रहे हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।